हेलो दोस्तों, मेरा नाम नेहा है और मैं एक बार फिर से आपके लिए लेकर आ गई हूँ एक और नई वीडियो। ठीक है, इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे Cultivation of potato को, पोटैटो को उगाने का तरीका, पोटैटो के साइंटिफिक कल्टीवेशन, ठीक है, और हम बात करेंगे कि पोटैटो से रिलेटेड कितने इंसेक्ट्स होते हैं, कितने पेस्ट होते हैं, ठीक है, क्या-क्या डिजीज़ेस होती हैं, उसको कैसे हम ख़त्म कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें, और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। चलिए तो शुरू करते हैं। एक और न्यूज़ है आपके लिए, अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाह रहे हैं या फिर हमारा कोई भी पेड कोर्स खरीदना चाह रहे हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करें। चलिए तो हम आज शुरू करते हैं Cultivation of potato. ठीक है, पोटैटो की कल्टीवेशन के बारे में आज, आज हम पढ़ेंगे और आपसे बहुत सारी अच्छी बातें और अच्छे अच्छे फैक्ट्स भी डिस्कस करेंगे जो हमारे अलग-अलग Exams में पूछे हुए हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। चलिए तो हमारा है पोटैटो। सबसे पहले बेसिक सा समझेंगे कि हमारा पोटैटो का बोटेनिकल नेम क्या होता है। तो पोटैटो का बोटेनिकल नेम होता है सोलेनम ट्यूबेरोसम। ठीक है, फैमिली इसकी हो जाएगी सोलेनेसी, ओरिजिन प्लेस हो जाएगा हमारा साउथ अमेरिका, ओरिजिन प्लेस हमारा साउथ अमेरिका और पेरू हो जाएगा। मैक्सिमम टाइम हम लोग देखने को मिला है हमें कि जो सोलेनेसी फैमिली का जो ओरिजिन है वो हमारा पेरू होता है। क्रोमोसोम नंबर हो जाएंगे इसके 48। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछता है कि किस सेंचुरी में इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। ठीक है, तो पुर्तगाली, पुर्तगीज़ जो थे, पुर्तगीज़ ने, इन्होंने इंडिया में पोटैटो को 17 सेंचुरी में इसको इंडिया में इंट्रोड्यूस किया था। ठीक है, सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप है। ठीक है, स्व, स्वपरागण फसल है ये। ठीक है, पोटैटो की जो सीड होती है वो डाइकॉट सीड होती है या फिर डाइकॉट प्लांट भी उसे कहेंगे हम पोटैटो को। ठीक है, आगे बढ़ेंगे तो आगे है king of vegetable and poor poor man's friend. ठीक है, ये सब्जियों का राजा कहते हैं। ठीक है, जो गरीब है उनको दो, उनका दोस्त भी कहते हैं, क्योंकि पोटैटो ऐसी सब्जी है जो एक गरीब इंसान भी उसे अफोर्ड कर सकता है, उसे खरीद सकता है। ठीक है, स्टेपल वेजिटेबल क्रॉप। ठीक है, स्टेपल मतलब ये होता है कि जो ईजिली अवेलेबल हो, कम प्राइस में अवेलेबल हो, ठीक है, सबके लिए एक्सेसिबल हो ये, तो ये हो जाता हमारा स्टेपल वेजिटेबल क्रॉप। ये भी हमारा पूछा है हमारे Exams में, ये स्टेपल क्या है, ठीक है, पुअर्स मैन एप्पल क्या है, पुअर्स मैन फ्रेंड्स कौन है, ठीक है, किंग ऑफ वेजिटेबल क्या है, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ेंगे, आगे है कि क्लासिफिकेशन, दो, दो हमारी मेनली दो, ये जो है मेनली जो देखेंगे तो हमारे दो क्लासिफाइड किए गए हैं पोटैटो को, ठीक है। ये है सोलेनम एंडीजेनम, ये जो है कि बहुत कॉमन नहीं है, ठीक है, ये कॉमन नहीं है, पहले से बता दे रहे हैं। और इसकी जो पत्तियाँ होती हैं वो प्रोफ्यूजली, मतलब पत्तियाँ एक में एक जुड़ी रहती हैं और ये बहुत ही नज़दीक नज़दीक पत्तियाँ रहती हैं, ये हो गई, ठीक है। और इनका जो कलर होता है वो लगभग लगभग कहते हैं ना डीप कलर होता है इनका। और अगर हम बात करेंगे इनके लीफ की तो लीफ जो है स्मॉल होती हैं और नैरो होती हैं, ठीक है। और ये कॉमन नहीं है, सोलेनम एंडीजेनम कॉमन नहीं है, ठीक है। अब हम बात करेंगे सोलेनम ट्यूबरोसो ट्यूबरोसम की, ठीक है। ये जो कि हमारा कॉमन है, जो नॉर्मली हम कल्टीवेट करते हैं, ठीक है। Plant have shorter stem, longer, larger, wider leaflets. ये क्या है, नैरो लीफलेट्स है, ये स्मॉल है, ये स्टेम इसकी स्मॉल है, इसमें लार्ज है, तो ये कॉमनली यूज़ होती है। आगे बात करेंगे कि इन दोनों स्पीसीज़ में, ठीक है, और इसके बाद जो दो स्पीसीज़ हैं, ये हमारी जो स्पीसीज़ हैं ये हमारी वायरस से रेजिस्टेंस स्पीसीज़ हैं, ठीक है। एक तो ये हो गई, ठीक है, और एक ये स्टेनो स्टेनोटोनम, ये हो गई दो हमारी स्पीसीज़ जो वायरस से रेजिस्टेंस हैं। आगे चलेंगे, कुछ फैक्ट डिस्कस करेंगे हम जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये हो जाएगा true potato seed, T P S, T P S, T P S concept was given by doctor Ramanujan. इसको रामानुजन ने डिस्कस किया था। अब सीड प्लॉट टेक्निक भी अगर इसी में बात करेंगे तो सीड प्लॉट टेक्निक जो है पुष्कर नाथ ने उन्नीस सौ पंचानवे में दिया था, ठीक है। इनकी जो आलू में जो सुगंध या फिर गंध जो कह लें आप, ठीक है, जो आलू में सुगंध आती है वो आती है डाई मिथाइल पायराजीन की, ठीक है। ये डाई मिथाइल यहाँ पे वाई होगा, डाई मिथाइल पायराजीन, ठीक है। डाई मिथाइल पायराजीन जो है ये हमारे जो स्मेल कह लीजिए, ठीक है, जो खुशबू आती है ये हमारी डाई मिथाइल पायराजीन की वजह से होती है। जो इसको प्रोपोगेट करते हैं ये हमारा ट्यूबर होता है। हमें पता है कि हम आलू का आलू की ट्यूबर को बोते हैं, ठीक है, ट्यूबर की बात करेंगे हम, ट्यूबर को बोते हैं। अब बोल रहा है कि टेम्परेचर कितना ज़रूरत होता है, तो टेम्परेचर हमारा जो है कि दिन में बीस डिग्री चाहिए होता है इसके लिए, दिन में बीस डिग्री चाहिए होता है और रात में हमारा ट्वेंटी थ्री से ज़्यादा बढ़ना नहीं चाहिए, ठीक है। ये हमारा ऑप्टिमम टेम्परेचर है। आगे चलेंगे, इंटरनेशनल पोटैटो सेंटर कहाँ है जो, ठीक है, पोटैटो सेंटर है हमारा लीमा पेरू में। आगे बात करेंगे सेंट्रल पोटैटो रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये हमारा है शिमला हिमाचल प्रदेश, और ये जो इसकी जगह है ये है कुफरी, इसीलिए हमारे मैक्सिमम वैरायटी जो है कुफरी से ही है, ठीक है। कुफरी ही हमारी मैक्सिमम वैरायटी यहीं से रिलीज़ होती है potato central potato research institute से। आगे बात करेंगे best cold storage temperature for seed potato, ठीक है। जो पोटैटो की सीड होती है उनके लिए बेस्ट टेम्परेचर स्टोरेज क्या होना चाहिए, तो इसमें होना चाहिए दो से लेके चार degree Celsius, two to four degree Celsius. आगे चलेंगे, सॉयल कैसी होनी चाहिए? सॉयल हमें सबको पता है कि पोरस होनी चाहिए, वेल ड्रेन्ड होनी चाहिए, अच्छा खासा उसमें जो है कि पानी की मात्रा होनी चाहिए, क्योंकि पानी हमें चाहिए होता है, ठीक है। और हमारा पीएच, पीएच जो पोटैटो में होता है फोर पॉइंट एट से फाइव पॉइंट फोर तक चाहिए होता है। जाहिर सी बात है कि ये रबी क्रॉप है, ठीक है, रबी क्रॉप है। और हमें जो है कि रेनफेड में, मतलब जहाँ पे बारिश होती है वहाँ पे ये ज़्यादा उगाना चाहिए, ठीक है। रेनफॉल लगभग इतना चाहिए होता है हमें इन्हें पर एनम, ठीक है, बारह सौ से लेके दो हज़ार एम एम पर एनम जो है बारिश चाहिए इनके लिए। ऐसी रीजन में इनको ग्रो करना चाहिए, बारिश नहीं चाहिए इनको, ऐसी रीजन में ग्रो करना चाहिए जहाँ पे बारह सौ से लेके दो हज़ार एम एम तक वर्षा होती है। प्लेन्स, अगर हम पोटैटो के प्लांटिंग की बात करेंगे कि ड्यूरेशन कब कब है इनकी, तो प्लेन्स में ड्यूरेशन जो है हमारा समय, बुआई का समय जो है प्लेन्स में हमारा बुआई का समय वह होता है कि अक्टूबर से नवंबर में, ठीक है, अक्टूबर से नवंबर प्लेन्स में। हिल्स में क्या होता है फेब टू अप्रैल में, ये होता है हमारा प्लांटिंग का टाइम, प्लांटिंग का टाइम होता है हमारा, ठीक है। Preparation of field, preparation of prepare the field to fine tilth. क्या होता है कि एकदम हमारा जो मिट्टी जो होती है उसको अच्छे से लेवल करके और एकदम फाइन टिल्थ, मतलब एकदम भुरभुरी, एकदम बराबर, और कोई भी इसमें जो है कि आ, कहते हैं ना कि ढेल, क्या कहेंगे उसे, ठीक है, तो फाइन टिल्थ होना चाहिए और जो है कि मिट्टी एकदम लेवल्ड होनी चाहिए, ठीक है, प्रॉपर डे प्रॉपर जो है कि उसमें मॉइस्चर होना चाहिए। अगर हम हिल्स की बात करेंगे तो हिल्स पे क्या होता है, अगर हम टेरेस फार्मिंग कर रहे हैं, सीढ़ीदार खेती की बात करेंगे हम, तो हमें उस चीज़ को ध्यान रखना चाहिए कि इसमें जो है कि हमें रिजेस और फरो, रिजेस और फरो जो है कि मेड़ की ऊंचाई और गहराई के ध्यान रखेंगे, ठीक है, और हम उसके हिसाब से फिर रिजेस पे बोएंगे, ठीक है। और रिजेस पे हमारा लगभग रिज और फरो में 45 सेंटीमीटर का गैप होना चाहिए, ताकि पानी अगर हम दें तो वो पानी हमें प्रॉपरली मिल जाए और ज़्यादा कहीं ज़्यादा और कहीं कम ना हो, इस बात का हम ध्यान रखते हैं हिल्स में, ठीक है। प्लांटिंग की बात करेंगे कि कैसा हमें ट्यूबर लेना चाहिए, तो ट्यूबर होना चाहिए हमारा सबसे पहले डिजीज़ फ्री होना चाहिए और हमारा जो आलू है वो स्प्राउटेड होना चाहिए, उसमें ट्यूबर्स निकले होने चाहिए, ठीक है। और हम जो डिस्टेंस होती है आलू से एक आलू की दूसरे आलू से बोने की जो डिस्टेंस होनी चाहिए वो होनी चाहिए हमारी बीस सेंटीमीटर, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
आगे चलेंगे, अगर मान लीजिए कि हमें प्रोफाइलेक्सिस जो भी हैं ट्रीटमेंट करना है या फिर जो हमें आगे की बीमारी से बचाने के लिए जो हम पहले का जो भी प्रोसेस अपनाएंगे तो उसे सीड ट्रीटमेंट हम इसलिए ही करते हैं ताकि हमें बीमारी से जो भी अगर उस खेत में कोई स्पोर्स हैं डॉर्मेंट स्टेज में हैं, ठीक है, तो उससे हमें बचाने के लिए सीड ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। तो हम करेंगे one percent of thiourea plus one P P M of G H, H हो जाएगा, ऑफ हो जाएगा, ठीक है, जिब्रेलिक एसिड थ्री। तो ये हम यूज़ करेंगे सीड ट्रीटमेंट के लिए आलू के लिए, ठीक है। और ये इसलिए भी यूज़ करते हैं एक तरह से कि डॉर्मेंसी को तोड़ने के लिए, डॉर्मेंसी को ख़त्म करने के लिए। मान लीजिए कोई भी जो ट्यूबर है वो डॉर्मेंट है ताकि वो उग जाए, ठीक है। एक और इसमें फैक्ट होता है कि आलू को तुरंत मार्केट से ला के तुरंत बोना नहीं चाहिए, इसे हमें लगभग एक से डेढ़ दिन तक पूरा खुले में इसको हवा अच्छे से लग जा देना चाहिए, फिर उसके बाद हमें जाके इसमें खेत में बोना चाहिए। इरिगेशन की बात करेंगे तो इरिगेशन करते हैं कि दस दिन बाद तुरंत हम इसको पानी देंगे, फिर उसके बाद जो है कि एक कोड़ाई के बाद लगभग आठ से दस इरिगेशन इनमें ज़रूरत होती है। और एरिया जैसा है, सूखा अगर है तो वहाँ पे इरिगेशन ज़्यादा लगेगी, ठीक है, नॉर्मल है जहाँ पे अच्छी मिट्टी है वहाँ पे लगभग छः से सात हमारा हो जाएगा इसमें इरिगेशन और वाटर की फैसिलिटी देनी चाहिए, ठीक है। और हमें सबसे ध्यान देना चाहिए कि बहुत ज़्यादा पानी नहीं देना होता है इसमें, ठीक है, पानी इतना ही देना होता है ताकि पूरी जो रिजेस होते हैं वो डूबे ना, ठीक है। लगभग एकदम बेस पे उसके पानी देना चाहिए, एकदम जैसे ये रिजेस हो गई, हम दिखाते हैं आपको, ये हमारी रिज हो गई, ठीक है, ये दो रिजेस हो गई, लगभग इतना पानी देना चाहिए हमें, ठीक है। अगर हम इस पे ज़्यादा पानी दे देते हैं तो अच्छी खासी जो फसल वो हमारी नुकसान हो जाएगी और ख़राब हो जाएगी। कुछ टर्म्स होते हैं जैसे कि ब्लाइंड होइंग, ब्लाइंड होइंग ये हमारा पोटैटो में यूज़ होता है और हमारा शुगर केन में भी यूज़ होता है, ठीक है, शुगर केन में भी ये यूज़ होता है, शुगर केन में भी ब्लाइंड होइंग पोटैटो और शुगर केन में यूज़ होता है, ध्यान रखेंगे। हम क्या करते हैं अर्थिंग अप, अब क्या होता है कि हमारी दो कुड़ाई होती है इसमें, ठीक है। एक तो मान लीजिए पहली जो कि प्लांटिंग के चालीस दिन बाद, ठीक है, चालीस दिन बाद करते हैं, और अगर दूसरी ज़रूरत हुई, ठीक है, तो पहली के दो सप्ताह बाद, पहली जब चालीस दिन हुआ दो सप्ताह बाद, ठीक है, उसमें फोर्टीन डेज जोड़ लीजिए आप, ठीक, तो लगभग जो है कि हमें इसे दो कुड़ाई देनी चाहिए होती है। बाकी आप एक से भी काम चला सकते हो अगर आपकी मिट्टी अच्छी है तो, ठीक है। यील्ड की बात करेंगे इसमें हम, तो यील्ड हमारा हो जाता है तीस से चालीस टन पर हेक्टेयर। ये हमारी नॉर्थ मतलब प्लेन्स की बात करेंगे हम यहाँ पे, ये हमारी प्लेन में हो जाएंगी, ये ये यील्ड हमारे प्लेन की है, ठीक है।
प्लेन्स में ये होती है, हिल्स में लगभग पच्चीस से पच्चीस से ऊपर भी हो सकती है अगर प्रैक्टिसेस अच्छी इसमें अपनाई गई तो। हिल्स की बात करेंगे हम तो, ठीक है, पच्चीस से ऊपर भी, पच्चीस टन पर हेक्टेयर से ऊपर भी मिल सकता है हमें, ठीक है। इसमें बोलता है कि मेथड ऑफ प्लांटिंग, तीन तरह की प्लांटिंग की मेथड होते हैं। पहला तो हो जाएगा प्लांटिंग और रिजेस, वही रेजर का यूज़ करके, ठीक है, जो हमारा रेजर है ये रिज बनाएंगे, ठीक है, इस पे बुआई करेंगे, यहाँ बुआई करिए, ऐसे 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 यहाँ पे बुआई करेंगे, ठीक है, यहाँ पे ये हमारा फरोज हो जाएंगे, फरो, ठीक है, रिज और फरो पे पहली हो जाएगी। फ्लैट में क्या होता है कि सीधे आप पूरे खेत में ऐसे आलू प्रॉपर डिस्टेंस पे बो दो और उस पर पाटा चला दो, तो ये होगा हमारा फ्लैट मेथड पे, ठीक है। अब क्या है, planting on flat surface followed by ridges. क्या होता है कि पहले तो फ्लैट मेथड पे, जैसे फ्लैट और रिजेस का ये दो है जो दोनों का कॉम्बिनेशन हो जाएगा, फ्लैट में भी बोएंगे, फिर उसके बाद रिज बनाएंगे, फिर फ्लैट में बोएंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा दूसरा और तीसरा मेथड। फ्लैट मेथड तो हो जाएगा सिंपली आलू को रखो और उसको ऐसे चला दो, पाटा कर दो, तो ये नॉर्मली प्रैक्टिस नहीं होता है, प्रैक्टिस मेनली ये वाला होता है, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। मैन्योर और फर्टिलाइज़र की बात करेंगे हम तो लगभग मैन्योर हम बात करते हैं कि बीस से तीस टन फर्म यार्ड मैन्योर की बात करेंगे, ये हमारा बोने से पहले दे देंगे, बोने से लगभग बीस दिन पहले, बीस दिन पहले बोने से फर्म यार्ड मैन्योर। और हमारा नाइट्रोजन लगभग एक सौ से एक सौ बीस के जी पर हेक्टेयर, पर हेक्टेयर की ये बात हो रही है। पोटेशियम की, पोटास की बात करेंगे तो हमारा एक सौ पचास और पोटेशियम और फास्फोरस की बात करेंगे तो एक ये अस्सी हो जाएगा। तो नाइट्रोजन सौ से एक सौ बीस के जी पर हेक्टेयर, ठीक है। फास्फोरस की बात करेंगे तो अस्सी से एक सौ पचास और पोटेशियम की बात की बात करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा लगभग पोटास जो है एक सौ पचास के जी पर हेक्टेयर। अगर हमें कोई माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हमारे सॉइल में डिफिशियंस है, डिफिशियंसी है अगर किसी भी, तो हम उसे सॉइल टेस्टिंग के बाद हम वो न्यूट्रिएंट भी दे सकते हैं। अगर हमारा सॉइल उससे डिफिशियंट है तो उस हमारे सॉइल में कमी है तो इस बात का ध्यान रखेंगे। वीड कंट्रोल, वीड कंट्रोल की बात करते हैं कि ये हमारा नॉर्मली जो है कि आलू में वीड्स बहुत लगते हैं, ठीक है। वीड आ जैसे कि कोई भी आ जाएगा तो उसमें हम क्या करेंगे कि अलग एलाक्लोर और लासो इसे बोलते हैं, ठीक है, और सेंकोर, इन दोनों से हम क्या है अपने फील्ड को ट्रीट करेंगे। और इनका जो छिड़काव है, एक तो प्री इमरजेंस स्प्रे होता है और उसके बाद जो है कि before the emergence of weed and potato. इसमें क्या करेंगे कि आलू के उगने से पहले ही ये जो है कि हम खेत में दे देंगे। लगभग इनका जो रेट होता है four litre per hectare, four litre per hectare lasso का हम यूज़ करते हैं। इसी तरह है हमारा मेट्रीबुजीन। मेट्रीबुजीन को हम जो है कि ये लगभग ये जो है कि यूज़ जो होता है ये effective against annual grasses and broad leaf weed, जो भी ब्रॉड लीफ वीड्स होते हैं उनके लिए ये यूज़ होता है, ठीक है। और हम लगभग ये वीड जो है इमरजेंस के पहले ही अप्लाई होता है, जैसे कि अंकुरित, जैसे स्प्राउट निकलने से पहले, आलू उगने से पहले इसको हम स्प्रे कर देते हैं फील्ड में, ठीक है। इससे क्या होता है कि जो भी ब्रॉड लीफ वीड्स हैं, ठीक है, जैसे कि मोथा हो गया, ये सब सारी चीज़ें खेत में नहीं आती हैं। इन सबको बचाने के लिए हम जो है कि सेनकोर और लासो का यूज़ करेंगे। आगे चलते हैं। हमारी अभी रिसेंटली जो वैरायटी यूज़ हुई हैं, निकली हैं, तो यह है कुफरी सदाबहार, कुफरी हिमालिनी, कुफरी गिरधारी और हिमसोना, कुफरी हिमसोना। हम बताएंगे, हमको बताना है कि ये कहाँ से रिलीज़ हुए हैं। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में हमें ये बताएं कि ये सारी वैरायटी कौन रिलीज़ किया है, ठीक है, कौन रिलीज़ किया है, ठीक है, ठीक है, हमें सेंटर का नाम बताएं कमेंट सेक्शन में। हम सबका आंसर देखेंगे, एक एक बंदे, एक एक जितने लोगों ने देखा है ये वीडियो, और अगर नहीं किया तो फिर अच्छा नहीं है, गलत बात हो जाएगी, फिर आप नाइंसाफ़ी करोगे इस वीडियो के साथ आप लोग। आगे चलते हैं। वैरायटीज़, अर्ली ड्यूरेशन वैरायटीज़, ठीक है। अर्ली ड्यूरेशन वैरायटी की बात करते हैं तो जो हमारे लगभग 80 से 90 दिन, मतलब 3 महीने के अंदर ही ये जो है कि हमारे जो वैरायटी हैं ये हमारे मैच्योर और इनकी हार्वेस्टिंग हो जाती है। तो इनके जो हो जाएंगे तो ये है पुखराज, जवाहर, कुफरी लवकर, कुफरी चंद्रमुखी और कुफरी अशोक। तो ये हमारी जो है कि चार वैरायटी, चार से पाँच पाँच वैरायटी हो जाएंगी जो है कि early mature variety, early duration variety हैं, ठीक है। मिड ड्यूरेशन वैरायटी की अगर हम बात करेंगे तो मिड ड्यूरेशन वैरायटी हमारे लगभग 90 से 100 दिन के बीच में हो जाती हैं, सौ, नब्बे से 100 दिन के बीच में होंगी। तो इसमें हमारा हो जाएगा कुफरी आनंद, कुफरी चिप्सोना, कुफरी चिप्सोना 2 भी होता है, कुफरी सतलज, कुफरी स्वर्णा, कुफरी लालिमा, कुफरी बादशाह, कुफरी बहार और कुफरी ज्योति। ये हमारी हो जाएंगे मिड ड्यूरेशन वैरायटी। कभी-कभी पूछ देता है कि कौन सी वैरायटी मिड ड्यूरेशन की है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगर मिड ड्यूरेशन का ड्यूरेशन पूछेगा तो वो 90 से 100 दिन का हो जाएगा। लेट ड्यूरेशन वैरायटी में हमारे कुफरी गिर-, गिरिराज और कुफरी सिंदूरी हो जाएंगे, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
आगे हम देखेंगे कि लेट डिजीज़ कौन कौन सी होती हैं, ठीक है। तो मेनली तो देखेंगे तो बहुत सारी डिजीज़ पोटैटो में होती हैं, ठीक है, पोटैटो की खेती में, ठीक है। तो ये हमारा जो फ़ोटो है, ये जो हमारे फ़ोटो में है, ये हमारा लेट ब्लाइट का सिम्टम है, जो कि हमारे पत्तियों के किनारे से होती हैं और फिर पूरे पत्ती को नुकसान पहुंचाती हैं, ठीक है। तो ये है हमारा late blight caused by Phytophthora infectans, ठीक है, इन्फेस्टेंस, ये है हमारा इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म, ठीक है। कंट्रोल किससे करेंगे ये इस पर अगर हम देख रहे हैं कि हमें पता है कि हमारे पिछले फील्ड में, पिछली क्रॉप में हमारा लेट ब्लाइट का अटैक था, तो हम इससे क्या करेंगे, रिडोमिल एम जेड का इन्फेक्शन स्प्रे करेंगे, फोलियर स्प्रे करेंगे इस पर, ठीक है। और क्या करेंगे कि जितने भी इन्फेक्टेड ट्यूबर्स हैं, है ना, इन्फेक्टेड ट्यूबर को हम अपने खेत से निकाल के उखाड़ के फेंक देंगे, ध्यान रखेंगे। आगे चलते हैं, एक है अर्ली ब्लाइट, अर्ली ब्लाइट और लेट ब्लाइट दो होते हैं, ठीक है। तो अर्ली ब्लाइट जो है हमारा अल्टरनेरिया सोलेनाई से होता है, अर्ली ब्लाइट हमारा अल्टरनेरिया सोलेनाई से होता है। हमें कंफ्यूजन हो जाती है कि अर्ली और अर्ली में कौन सा कॉजल ऑर्गेनिज्म होता है और लेट में, ठीक है। तो अर्ली से हम ये समझेंगे जो पहले आ जाता है, ठीक है। अर्ली मतलब होता है पहले, अर्ली मतलब पहले, अर्ली मतलब पहले जो आता है, पहले हमारा क्या आता है, ए आता है, तो अल्टरनेरिया से हो जाएगा हमारा अर्ली ब्लाइट, ठीक है। और हमारा लेट की बात करेंगे तो लेट में पी आता है, बाद में पी आता है, अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर की बात करेंगे तो हमारा ये हो जाएगा, ठीक है। तो मोर कॉमन क्या है, कंसेंट्रिक रिंग्स। इसके जो सिम्टम्स हैं, ये सिम्टम्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। क्या है, कंसेंट्रिक रिंग्स, ये पूरे लीफ में, कंसेंट्रिक का मतलब क्या होता है, ये लीफ हो गए पोटैटो के, इसमें जो है गोल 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 ऐसे ऐसे धब्बे बनते हैं, ठीक है, पूरी लीफ पे। ये होती है हमारी कंसेंट्रिक रिंग्स होती हैं, है ना। कंसेंट्रिक रिंग्स ये बनेंगे हमारे पूरे all over the leaves. Late blight में क्या होता है, लेट ब्लाइट में क्या होता है, ये हमारा यहाँ से शुरू होता है, इधर से किनारे से, ठीक है। ये पूरे बॉडी पे, पूरे लीफ पे पहले नहीं फैलेंगी, ये पहले हमारे कोने से शुरू होंगी, ठीक है, किसी एक साइड से। बट अर्ली ब्लाइट में क्या होता है कि ये पूरी लीफ पे इसका मतलब बिखरे रहते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे इस बात का। यही है कि numerous and scattered all over the leaves, बोल बता ही दिया मैंने। Spot appears on stem, stem पर भी इसके इफेक्ट देखने को मिलते हैं, ध्यान रखेंगे इस बात को। अगला डिजीज़ है ब्लैक स्कैब, ठीक है। ब्लैक स्कैब किसके वजह से होता है, ये होता है रिजोक्टोनिया सोलेनाई, ये हमारा इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म है, इसको ध्यान रखेंगे। कभी कभी पूछ देता है कि ब्लैक स्कैब का कॉजल ऑर्गेनिज्म क्या होता है, इंपॉर्टेंट है ये। अगला है bacterial wilt and brown rot, ये किसकी वजह से होता है? तो ये होता है हमारा सीडोमोनास सोलेनेसेरम, ये होता है हमारा सीडोमोनास सोलेनेसेरम की वजह से होता है bacterial wilt and brown rot. आगे चलेंगे, ये हमारा है लाल आलू जिसे बोलते हैं कुफरी नीलकंठ, ठीक है। अगला है वाट वाट डिजीज़। वाट डिजीज़ किसकी वजह से होता है? ये होता है सिनकाइट्रम सिनकाइट्रियम इन्फोरबायोटिकम, ठीक है, इनफोरबायोटिकम। तो ये होता है हमारा वाट डिजीज़। अब इंसेक्ट कौन कौन से होते हैं? मेनली मेनली इंसेक्ट की बात करेंगे हम जो मेजर है तो वो होते हैं पोटैटो ट्यूब मोथ मोथ, ठीक है, जो कि हमारे जो आलू घर में रखे रहते हैं उस पर लगते हैं, ठीक है, स्टोर्ड पेस्ट हैं, ठीक है, आलू जब स्टोर करके घर में रखा जाता है तब होते हैं। वाइट ग्रब्स क्या हैं? ये हमारे सॉइल में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, अंडरग्राउंड जो भी हैं, जैसे अंडरग्राउंड आलू खेत में भी है तब पर भी ये जो वाइट ग्रब्स लगेंगे, ठीक है। इनका ये कहीं भी फीड कर सकते हैं, स्टेम पे भी फीड कर सकते हैं, लीफ पर भी और ट्यूबर पर भी, ये कहीं भी फीड कर सकते हैं। इनका मेन यही कैरेक्टरिस्टिक्स है, ये खेत में भी रहेंगे, स्टोर में भी रहेंगे, ठीक है, और हमारे ट्यूबर में भी रहते हैं। ये है हमारा पोटैटो में वाट डिजीज़ ऐसी होती है, देख लीजिए। आगे चलेंगे, ये है हमारे, ये देखिए, ये सब सारे सिम्टम्स हैं हमारे वाइट ग्रब्स, ठीक है, वाइट ग्रब्स ट्यूबर इंजरी, ये ऐसे ये डिजीज कॉज करते हैं। ये देखिए हमारे ये लीफ पर भी हैं, ठीक है, लीफ पर भी हैं ये हमारे, और ये हमारे हो गए ट्यूबर मॉथ, ठीक है, ट्यूबर मॉथ जो हमारे स्टोर्ड पेस्ट ग्रेन है, ठीक है। ये देखिए ये हैं, इनका एडल्ट हो गया, ये ये इनकी ग्रब्स हो गए, ये लार्वा हो गया। ये हमारे इन्फेक्शन कैसे, देखिए ये स्टेम पे भी हैं, ठीक है, ये हमारा पोटैटो कैसा हो गया है, ये देखिए इनका इन्फेक्शन सीवियर अटैक है, ये इनका सीवियर अटैक हमारा जो है कि एफ में, फिगर नंबर एफ में दिखा रहा है सीवियर अटैक, और सीवियर कैसे ये आलू सड़ गया है, ठीक है, और ये लीफ पे कैसे अटैक आया है इनका, ये ध्यान रखेंगे हम। वाइट ग्रब्स हो गए जो कि हमारी मिट्टी में होते हैं, ठीक है, हमारे ट्यूबर जो है कि इस पर लीफ पे भी कॉज करेंगे, लीफ पे भी ये फीड करते हैं, मिट्टी में रहते हैं उस पर भी फीड करते हैं, ठीक है, अंडरग्राउंड स्टेम पे भी फीड करते हैं ये। आगे चलेंगे, एक एक डिजीज़ है hollow heart in potato. Hollow heart जो है कि इसमें बहुत क्वेश्चन पूछता है एक्चुअली, इस वजह से मुझे ये ऐड करना पड़ा, ठीक है। नॉर्मली क्या होता है, जब हम आलू अपने घर में कभी-कभी काटते हैं तो ऐसी वाली स्ट्रक्चर दिखती है ऐसी, ठीक है। ये क्यों होती है? ये हमारी जो है कि हार्वेस्टिंग के बाद जब हम इसको जहाँ पे ऑक्सीजन कम होता है, ऑक्सीजन की मात्रा कम होती है, वहाँ पे अगर हम इसको रख देते हैं तो ये हमारा पोटैटो में ये वाली कंडीशन देखने को मिलती है, ठीक है। ये हम एक तरह से कहेंगे कि फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है। फिजियोलॉजिकल मतलब इन्वायरमेंट से हमें मिल रही है, ठीक है। ऐसा कोई एजेंट नहीं है इसका कोई कॉज करने वाला, ठीक है। बट ये फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है या फिर इन्वायरमेंटल डिसऑर्डर है, ध्यान रखेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये हमारा इम्पॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे इसे। चलिए that's it, thank you so much. अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ प्लीज़ हमें शेयर करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपना प्यार देते रहें। Thank you. और आप हमारे डिफरेंट सोशल मीडिया पे भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो जुड़िए और अच्छी अच्छी नॉलेज गेन करिए और हमारे वीडियो को ले शेयर करते रहें, लाइक करते रहें, ठीक है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, सब्सक्राइब करना ज़रूरी है, ठीक है। Thank you.